त्रिशाला और संजे दत्त के बीच बढ़ रही है दरार दोस्त का खुलासा बेटी के लिए दरवाजे बंद संजे दत्त की जिंदगी एक फिल्म की तरह है जहां कही उतार चढ़ाव रहे हैं यही बज़य है कि संजे लोगों के सामने सिर्फ अपनी प्रोफेशनल लाइफ ही लाते हैं लेकिन परसनल लाइफ पर वो कभी खुल कर बात नहीं करते हाल ही उनके बड़ी बेटी तिशाला दत्त के बोय थ्रेन का निलन हो गया था इस घटना के बाद से तिशाला एक दम टूड़ी खबर है कि अब संजे और तिशाला के बीच दूरियां बढ़ रही है डेकन क्रोनिकल की एक रिपोर्ट के मताबिक संजे दत्ने 29 जिलाई को अपना 61 जन्म दिन मनाया था इस मौके पर उन्हें दुनिया भर से फैंस और उनके चाहने वालों ने उन्हें विष्ट किया लेकिन इस मौके से उनकी बेटी तिशाला नदारद रही तिशाला अपने जन्म के बाद से ही यूसा में रह रही है संजे के जन्म दिन से कुछ दिनों पहले ही तिशाला ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर बताया था कि उनके बोय फ्रेंट की अचानक मौत हो गई है उन्होंने कई भावु कर देने वाले संदेश सोशल मीडिया पर लिखे थे लेकिन इस दुख की घड़ी में तिशाला के पिता संजे दत का कोई रियेक्शन नहीं आया इसी वज़े से अब पिता और बेटी के बीच दूरियां बढ़ने लगी है रिपोर्ट की माने तो संजे दत के एक करीबी दोस्त ने बताया ऐसा लगता है कि संजे ने तिशाला के लिए दरवाजे बंद कर दिये हैं क्यूंकि नत तो उन्हें यह पता चलता है कि उनकी बेटी की जिंदगी में क्या चल रहा है वह उससे किसी भी तरह का emotional connection नहीं बना पाते हैं दोनों के बीच किसी भी तरह का direct या indirect connection नहीं है इससे पहले संजे दत की बायोपिक संजू में भी तिशाला का कहीं जिक्र नहीं था इस पर संजे दत के दोस्त संजे मांजरेकर ने कहा था कि इतने महत्वपूर्ण हिस्से में बेटी का जिक्र नहोना घलत है आपको बता दे की बीते साल तिशाला ने संजे दत को सोशल मीडिया पर जन्म दिन की शुब का मनायन दी थी